भेड़िए पैक शिकारी हैं जो भोजन के लिए बड़े जानवरों को मारते हैं और मारते हैं। बाघ एकांत शिकारी होते हैं जो बड़ी ताकत और क्रूरता के साथ अपने शिकार पर हमला करते हैं और उसे मार डालते हैं। दोनों अपनी अपनी सीमा में शीर्ष शिकारी हैं, इसलिए यह आश्चर्य करना उचित है कि उनके वैश्विक संघर्ष में क्या होगा। विशेष रूप से बाघ बनाम भेड़िए की लड़ाई में कौन जीतेगा? क्योंकि भेड़िए और बाघ एक सीमा साझा नहीं करते हैं, हम निश्चित रूप से नहीं जानते कि ये झगड़े कैसे होते हैं। बड़ा जानवर छोटे जानवर की तुलना में अधिक लड़ाई जीतता है, खासकर जब लड़ाई दो शिकारियों के बीच होती है। इस मामले में बाघ भेड़िए से काफी बड़ा है। बाघ का वजन 600 पाउंड तक होता है और यह 12 फीट से अधिक लंबा होता है, लेकिन भेड़ियों का वजन लगभग 150 पाउंड और लगभग 5 फीट लंबा होता है। बाघ विशाल है और उसका वजन वसा के बजाय मांसपेशियों से आता है। रिकॉर्ड पर सबसे बड़े बाघ को देखते हुए यह 932 पाउंड तक पहुंच गया, जबकि सबसे बड़ा भेड़िया 175 पाउंड तक पहुंच गया। दो शीर्ष शिकारियों के बीच का अंतर स्पष्ट है। एक भेड़िया एक सहनशक्ति धावक है जो 35 मील प्रति घंटे की शीर्ष गति से यात्रा करने में सक्षम है। बाघ 30 से 40 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकते हैं, लेकिन वे पूरे दिन उस गति को बनाए नहीं रख सकते। हालांकि वे 20 से 25 फीट तक कूद सकते हैं, शिकार पर दूरी को कम कर सकते हैं और अपने शातिर हमले को शुरू कर सकते हैं। भेड़ियों के काटने को 400 PSI पर मापा गया है, लेकिन यह माप प्रयोगशाला सेटिंग में लिया गया था। एक वास्तविक लड़ाई में यह माना जाता है कि वे बहुत कठिन काट सकते हैं। घातक काटने के लिए उनके पास 2 इंच के नुकीले दांतों के साथ 42 दांत हैं। बाघ के सबसे बड़े दांत 3 इंच लंबे होते हैं और उनके कुल 30 दांत होते हैं। उनके पास 1000 साई की विशाल काटने की शक्ति है, जो मांस को काटने और हड्डी को तोड़ने के लिए पर्याप्त है। भेड़िए और बाघ शक्तिशाली शिकारी होते हैं, जिनके पास अपने शिकार का पता लगाने और उसे मारने की बड़ी समझ होती है। एक बाघ की सुनवाई को गहरा बताया गया है। उनके पास अच्छी दृष्टि और रात की दृष्टि भी है। हालांकि उनकी सूंघने की क्षमता उतनी अच्छी नहीं होती है। भेड़ियों में सूंघने की अद्भुत क्षमता होती है और ये मीलों दूर से शिकार को सुन सकते हैं।
उनकी दृष्टि भी बहुत अच्छी है, लेकिन दृष्टि के सीमित क्षेत्र की कीमत पर आती है। भेड़ियों को संख्या में सुरक्षा मिलती है और नुकसान के रास्ते से बाहर रहने के लिए अपनी गति और सहनशक्ति का उपयोग करते हैं। शारीरिक पराक्रम होना एक बात है, लेकिन युद्ध में पराक्रम होना दूसरी बात है। बाघों और भेड़ियों में अद्वितीय आक्रामक क्षमताएं और शिकार की रणनीतियां होती हैं, जो उन्हें एक दूसरे से अलग करती हैं। बाघों के न केवल 3 इंच के दांत होते हैं और जानवरों के साम्राज्य में सबसे मजबूत काटने में से एक होते हैं, बल्कि उनके पास 4 इंच के पंजे और घातक काटने के दौरान अधिकांश दुश्मनों को पिन करने के लिए पर्याप्त कच्ची शक्ति भी होती है। भेड़ियों के पास शक्तिशाली काटने और 2 इंच के दांत होते हैं। उनके पास तेज लेकिन छोटे पंजे हैं। बाघ और भेड़िए दोनों शीर्ष परभक्षी हैं, जो अद्वितीय शिकार क्षमताओं का प्रदर्शन करते हैं। बाघ घात लगाकर बैठे हुए शिकारी होते हैं, जो अपने दुश्मनों पर झपटते हैं और एक काटने से लड़ाई खत्म करना चाहते हैं। भेड़िए समय के साथ अपने दुश्मनों पर हावी हो जाते हैं, उन्हें हमलों में घायल कर देते हैं और फिर भाग जाते हैं, जबकि जीव उनकी ऊर्जा को जला देता है। बाघ भेड़ियों की तुलना में बहुत बड़े और तेज होते हैं और शिकार का पीछा करने के बजाय हमला करना पसंद करते हैं। भेड़ियों की तुलना में बाघों के काटने के अलावा उनके पंजे और दांत भी लंबे होते हैं। हालांकि वे दोनों अपनी दी गई रेंज में शीर्ष परभक्षी हैं। बाघ जंगली भेड़ियों की तुलना में बहुत कम संख्या में पाए जाते हैं।